मैजिकल बिग काउ। सुंदरपुर नाम के गांव में एक भोलूराम नाम का गरीब किसान रहता था। वो बहुत ही सीधा साधा था। उसके पास एक गाय थी जिसका वो हमेशा अच्छे से ख्याल रखता। गाय भी उसे अच्छा खासा दूध देती थी, जिसे बेच के भोलूराम अपना गुजारा करता था। वो एक संतुष्ट जीवन बिता रहा था। लेकिन गांव में कुछ लोग थे, जैसे रमेश और सुरेश, दो अमीर किसान थे। उनके पास भगवान का दिया सब कुछ था, लेकिन उन्हें भोलूराम इतना खुश कैसे, इस पर उन्हें हमेशा अचंभा होता था।
भैया, ये भोलू राम का कुछ करना ही पड़ेगा। मुझे उसकी खुशी देखी नहीं जा रही है।
हाँ भाई, अब तू देख इसे कैसे दुखी कर देता हूँ मैं। इसे अपने गाय से बड़ा प्यार है ना, उसके भरोसे तो ये इतना उछलता है, अभी उसे गायब कर देते हैं।
फिर ये दोनों एक दिन मौका देखकर भोलूराम के घर उसकी गाय चोरी करने जाते हैं, पर उनकी हालत ही बदतर हो जाती है। होता कुछ ऐसे है कि जैसे ही वो गाय को चुराने की कोशिश करते हैं, उन पर लाठी से कोई हमला कर देता है। दोनों बहुत डर जाते हैं। उन्हें लगता है कोई चुपके से उन्हें मार रहा है। मार खाकर दोनों वहां से भाग खड़े होते हैं।
हाय मर गए रे, कौन कमबख्त था पता नहीं, मार मार के हड्डियां तोड़ दी रे।
आ आ मेरा तो पूरा बदन दुख रहा है। चार दिन बिस्तर से उठ नहीं पाऊंगा भैया। आ आ।
दोनों मार खाकर कुछ दिनों तक शांत रहते हैं, पर ठीक होते ही निकल पड़ते हैं भोलूराम की गाय चुराने। छुपते छुपाते वो दोनों भोलूराम के घर पहुंचते हैं, पर आज भी उनका प्लान कामयाब नहीं हो पाता। वो गाय उन्हीं को घूरती रहती है और अजीब तरीके से अपने पलके झपकाती है कि तभी दोनों के ऊपर जाने कहाँ से गोबर से भरा पतीला आ गिरता है। दोनों की सिट्टी बिट्टी गुल हो जाती है। उन्हें कुछ समझ में आए उससे पहले वो गाय उन्हें जोर की लात मारती है।
हाय रे मर गया, क्या जम के लात पड़ी है। ये गाय है या जैकी चैन की नानी? हाय रे मर गया।
आज तो पक्के से हड्डियां टूट गई है, ऊपर से इस गोबर ने बवाल करके रखा है। उफ, आ, मुझे तो इस गाय में गड़बड़ लगती है, ये बड़ी अजीब है।
तभी सुरेश को लगता है कि वो गाय उसके तरफ देखकर अजीब ढंग से मुस्कुरा रही है। उसे अपने आंखों पर विश्वास ही नहीं होता।
अरे भाई, अभी ये गाय मुस्कुराई, सच्ची मैंने अपनी आंखों से देखा, पक्का रे गाय कुछ अजीब है।
लगता है तेरे सिर पे लात पड़ी है, इसलिए ऐसी बहकी बहकी बातें कर रहा है तू। चल अब जल्दी उठ, गाय को उसके ठिकाने पे लगाते हैं। हाय रे आ।
दोनों बड़ी हिम्मत करके उस गाय की तरफ बढ़ते हैं कि तभी वो गाय धीरे धीरे बड़ी होने लगती है। अब तो रमेश को भी यकीन हो जाता है कि गाय सच में अजीब है। उन दोनों की रही सही हिम्मत भी निकल जाती है। वो वही कांपते हुए एक कोने में खड़े हो जाते हैं कि तभी वहां भोलू राम आता है।
ये क्या हो रहा है यहाँ? आप दोनों यहाँ क्या कर रहे हो?
दोनों डरते डरते उसे सारी बात बताते हैं और ये भी बताते हैं कि कैसे गाय अचानक से बड़ी हो गई। ये सुनकर भोलू राम हंसने लगता है।
<laughs> लगता है सच में आप दोनों को सर पे चोट आई है, इसलिए ऐसे बातें कर रहे हैं। मुझसे बोल दिया पर बाहर किसी को मत बोलिएगा, वरना लोग आप ही को पागल समझेंगे। जाइए अब आप अपने अपने घर और अपना इलाज भी करिएगा।
दोनों भोलू राम के तरफ आश्चर्य से देखते हैं और दांतों तले उंगलियां दबाकर वहां से निकल जाते हैं। और दूसरी ओर भोलू राम अपनी गाय के पास आता है और उसे प्यार से थपथपाता है।
आज तो कमाल कर दिया तुमने मेरी प्यारी, बड़ा अच्छा सबक सिखाया है दोनों को। उम्मीद है आगे से ऐसा कुछ नहीं करेंगे, पर तुम भी सावधान रहना। तुम खास हो, ये बात किसी को पता नहीं चलनी चाहिए। ये हम दोनों के बीच की बात है। <laughs>